हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले आपके सर पर किस देवता का हाथ है और ये बात कहाँ तक सच होने वाली है। तो चलिए जल्दी से कोई एक बुक आप चूज़ कर लीजिए। फर्स्ट और सेकंड नंबर की कोई एक बुक आप चूज़ कर लीजिए। देखिए, आप कुछ मत करिए जीवन में, सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि हमेशा जो होगा ईश्वर की कृपा से होगा और कहीं ना कहीं जो भगवान ने हमारे लिए सोच रखा है वो तो होना ही है, लेकिन सब कुछ हमारे कर्मों के आधार पर होता है। तो कहीं ना कहीं किताब आप चूज़ कर लीजिए, उसके बाद देखते हैं Tarot कार्ड क्या कह रहे हैं, क्या फीलिंग्स हैं आपके लिए और ईश्वर की तरफ से क्या संकेत हैं। समझ फर्स्ट नंबर की बुक जिन्होंने भी चूज़ करी है, जिन्होंने भी नंबर वन चूज़ करा है, देखिए सबसे पहले हम ये देख लेते हैं ईश्वर क्या कह रहे हैं, क्या कृपा है आपके ईश्वर के ऊपर, आप ईश्वर किस तरह से आपका साथ दे रहे हैं, क्या कुछ लिखा है आपके सर पर। देखिए आपके घर के पूर्वज और आपके कुल देवी देवता का हाथ है और बहुत बड़ा हाथ है, इसलिए बिल्कुल टेंशन ना लें, कोई भी आपका बाल बाका भी नहीं कर सकता। जीवन में बहुत आगे जाएंगे, लाइफ में बहुत आगे जाएंगे और जो भगवान ने आपके लिए सोच रखा है, जो ईश्वर ने आपके लिए सोच रखा है वो ज़रूर होगा। पूरी कृपा है ईश्वर की आपके ऊपर, तो आपको लोड नहीं लेना, टेंशन नहीं लेना है, रिलैक्स रहना है और हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो होगा अच्छे के लिए होगा, ईश्वर की कृपा ज़रूर है आपके ऊपर। और हमेशा हर कंडीशन को ईश्वर का आशीर्वाद मानते हुए उस कंडीशन में हमें लीन हो जाना है, ठीक है। ऐसा नहीं लगना चाहिए, ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि अरे ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है। सब कंडीशंस होती है, ठीक है, और सब कंडीशनों में हमें हर चीज़ को ध्यान में रखना होता है। बाकी ईश्वर की कृपा है आपके ऊपर तो आपको फिर ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत, घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, जैसे कि दूसरों के मामलों में ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करना है, वरना लोग आपसे नाराज़ हो सकते हैं। अपने व्यवहार में थोड़ा विनम्रपन लाना है और प्रतियोगी परीक्षा में बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर मेहनत कर ली तो सफलता ज़रूर मिलेगी। लाभदायक परिस्थितियाँ बन रही हैं, कुछ दिनचर्या में नयापन आने वाला है और कहीं ना कहीं दोस्तों विशेष रुचि भी रहेगी। विवाह योग्य सदस्य के लिए अच्छा रिश्ता भी आ सकता है, घर में खुशी का माहौल भी रहेगा। किसी भी तरह का लेन देन करते समय सावधानी बरतें, क्योंकि इस वजह से संबंध भी बिगड़ सकते हैं। घर में आए निकट संबंधियों के साथ वाद विवाद में ना उलझें।
और इसी के साथ में आर्थिक नज़रिए से भी दिन अच्छा है, कार्यप्रणाली और बेहतर होगी पहले से। काफ़ी अच्छा समय है, ध्यान रखें ज़्यादा सोच विचार करने में समय हाथ से ना निकले, कोई भी उपलब्धि हाथ में आने पर तुरंत उस पर कार्य करें। अपनी वाणी और क्रोध पर नियंत्रण रखें, क्योंकि ये आपको दिक्कत दिलवा सकता है। किसी की मदद करने से पहले अपनी आर्थिक स्थिति का भी ध्यान जरूर रखें। माता-पिता के स्वास्थ्य संबंधी समस्या आपको चिंता में डाल सकती हैं। खर्चों के मामले में ज़्यादा दरियादिली ना रखें और ना ही दूसरों के मामले में हस्तक्षेप करें। कारोबार में कुछ ना कुछ दिक्कतें रहेगी, लेकिन सब कुछ ठीक हो जाएगा, खुशनुमा दिन बीतेंगे। किसी भी स्थिति में जल्दबाजी और भावनाओं में आकर के कोई भी वादा ना करें, क्योंकि निभाना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल रह सकता है, है ना। और गुस्से और ईगो पर काबू रखना है। बहुत ज़्यादा सोचने विचारने में महत्वपूर्ण उपलब्धि भी हाथ से निकल सकती है। सही समय पर सही निर्णय लेना बहुत ज़रूरी है, है ना। अपने स्वभाव में समय अनुसार लचीलापन लाएं। किसी बात को लेकर पड़ोसियों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। आर्थिक मामलों में भी पूरी तरह से सावधानी रखने की ज़रूरत है। और बहुत अच्छा समय है, तो हमें ज़्यादा लोड या लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं। घर के बड़े बुजुर्गों का हाथ हमारे सिर पर है, घर के देवी देवता का हाथ हमारे सिर पर है। जिन रिश्तों में दिक्कतें आ रही हैं उनमें भी काफ़ी हद तक सुधार होगा और जॉब में, करियर में नए अवसर मिलेंगे। पैसों से रिलेटेड कंडीशंस आपकी धीरे धीरे सही होती जाएगी, चिंताएं आपकी दूर होगी। अचानक से बहुत बड़ा धन लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अपने काम पर ध्यान दें। लोगों से प्रशंसा मिलेगी, इस वजह से आप बेहतर काम कर पाएंगे। और करियर संबंधी जिस अवसर की राह आप देख रहे हैं वो जल्दी से मिलेगा। प्रॉपर्टी में बहुत बड़ा लेन देन जल्द ही होने वाला है, इस कारण आपको लाभ मिलेगा। परिवार के लोगों के साथ विवाद चलते रहेंगे, लेकिन आप अपने निर्णय पर टिके रहने की कोशिश करें। संकल्प शक्ति के बल पर आप कठिन काम को भी बहुत आसानी से पूरा कर लेंगे। आपको अगर किसी चीज़ को लेकर के निराशा हो रही है तो इस बारे में ना सोचें, बस अपने काम पर ध्यान रखें। टारगेट पूरा होगा। बदलाव को समझने की कोशिश करो, अपना जो लक्ष्य है उस पर कंसंट्रेशन करें, ठीक है। आपका लक्ष्य पूरा जरूर होगा, बस स्वभाव में थोड़ी सी विनम्रता कर रहे उन नए लोगों से जिनसे आप जुड़ रहे हैं थोड़े उनके स्वभाव को समझने की कोशिश करें, थोड़ा अपने स्वभाव को लचीला रखें। मतलब बहुत ज़्यादा एटीट्यूड वाला जो नेचर है वो आपको दिक्कत दे सकता है। बाकी आपके ऊपर महाकाल बाबा का बहुत बड़ा आशीर्वाद है, माँ माता रानी की भी बहुत बड़ी कृपा है, तो बिल्कुल लोड लेना ही नहीं है, कोई भी आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता। ईश्वर की कृपा है जिस बंदे के ऊपर, उसका मन हमेशा साफ होता है और वो जीवन में हमेशा आगे बढ़ता है। चलिए सेकंड नंबर की बात करते हैं। जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है आपके लिए देख लेते हैं आपके सर पर किस देवता का हाथ है। देखिए आपके सर पर माता रानी की कृपा होती हुई दिखाई दे रही। जी हाँ, माता रानी और बाबा श्याम की बहुत बड़ी कृपा है आपके ऊपर। खाटू नरेश बहुत प्रसन्न है आपकी, अ, कहते हैं ना भक्ति से, आपके नेचर से काफ़ी हद तक वो प्रसन्न है और वो आपको हमेशा सही समय पर सही जगह सही रास्ता आपको दिखाते हैं, लेकिन आप समझ नहीं पाते हैं। हर काम आपका ग्यारस पे हुआ है और ग्यारस पे ही कोई ना कोई ऐसा योग बैठता है, कोई अच्छा कार्य आपका होता है ग्यारस या बारस पर। और ग्यारस के एक दिन पहले भी अगर हो रहा है, दसवीं ग्यारस बारस आपके लिए बहुत लकी हैं, क्योंकि खाटू श्याम जी की कृपा आपके ऊपर होती हुई दिखाई दे रही है। और अभी कुछ साल दो साल में ही ये कृपा बढ़ी है, आपकी आस्था विश्वास भी बढ़ी है और उनका हाथ है आपके सिर पर, तो आपको घबराने की भी कोई बात नहीं है। बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखें जिससे कि आपके जीवन में परिवर्तन जो हो रहे हैं, जैसे परिवार के लोगों को समझने की कोशिश करें, वो क्या कह रहे हैं पहले उनका पक्ष समझे, उसके बाद खुद की बातों पर ध्यान दे। करियर में जो चीज़ें कठिन लग रही है वो सुलझेगी, समय के साथ सुलझेगी, लेकिन थोड़ा सा धैर्य और संयम रखना होगा। आपके जो सीमित विचार हैं उनसे आप बाहर निकलें, नई बातों पर ध्यान दें, अपनी संगत को सुधारें। सीमित विचारों के लोगों के साथ जुड़े रहने की वजह से आप अपनी क्षमता के अनुसार काम नहीं कर पा रहे। आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है, इस बात को समझे, फिर निर्णय लें। अपनी मेहनत के अनुसार आपको फल मिलेगा। काम में रुचि बढ़ती हुई नजर आएगी। आप अपने बल पर परिस्थिति को अपने पक्ष में बनाए रखेंगे। परिवार के लोगों के साथ रिश्ता सुधरेगा, लेकिन हर बार आपके द्वारा ही प्रयत्न किया जा रहा है तो इस बात को समझने की कोशिश करें। काम से अधिक पैसों को महत्व देने से काम की क्वालिटी के साथ समझौता होगा। आप अपनी समस्या सुलझाने के लिए आसान मार्ग को चुनें, है ना। फिलहाल सही गलत में फ़र्क करना आपके लिए कठिन लग रहा है, लेकिन टेंशन ना लें, मन को शांत रखें, सब कुछ ठीक होगा। देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता रही हूँ कि जब तक आप अभ्यास नहीं करेंगे, जब तक आप प्रैक्टिकली किसी चीज़ को नहीं करेंगे, तब तक आपके अंदर कितना ही नॉलेज हो, चाहे भरपूर नॉलेज हो, किताबें भरपूर ज्ञान आपके पास किताबी हो, लेकिन उस चीज़ को जब तक हमारे जीवन में हम प्रैक्टिकली नहीं करते हैं ना, जैसे मान लीजिए हमने भागवत जी में बहुत सारी बातें पढ़ी है, सुनी है, उपाय भी बहुत सारे पढ़े हैं, सुने, मंत्र भी बहुत सारे पढ़े हैं, सुने, लेकिन जब तक हम उनको दोहराएंगे नहीं, उनको अपने जीवन में अपनाएंगे नहीं, तब तक हमें उसका लाभ नहीं मिल सकता। इसलिए अभ्यास करना होगा। जिन लोगों का मन अशांत रहता है उन्हें किसी भी काम में आसानी से सफलता नहीं मिलती। अशांति को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है ध्यान करें, मेडिटेशन करें। ध्यान करते रहोगे तो नकारात्मकता दूर होगी और मन शांत होगा। शांत मन के साथ किए गए काम में सफलता मिलती है। जब हम ध्यान करते हैं तो हमारा मन जो है भटकना बंद कर देता और हमारा पूरा ध्यान वर्तमान पर टिक जाता है। ध्यान करोगे तो कभी भी भविष्य की चिंता नहीं सताएगी।
जब साँसें अशांत होती है तो मन अशांत होता है, क्योंकि देखिए जब हमें बेचैनी होगी तो हमारा मन शांत रह सकता है, और अगर मन ही अशांत है, साँसें ही अशांत हैं, जैसे ऊपर नीचे जो साँसें होती है ना, कभी-कभी हम घबरा जाते हैं, हमारी साँसें कैसे ऊपर नीचे होने लग जाती है, उसको कहते हैं अशांत साँसें। अगर शांत साँसें आ रही है तो मन भी शांत होगा, है ना। जब हम डरते हैं तो हमारी साँसें चेंज हो जाती है, जब हम घबराते हैं तो हमारी साँसें चेंज हो जाती है। उससे क्या होता है, हमारी सेहत पर भी इफेक्ट पड़ता है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।